हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक cell biology में protein sorting है। तो protein sorting का मतलब ये होता है कि जब कोई प्रोटीन सेल में सिंथेसाइज हो जाती है और सेल के साइटोसॉल में प्रोटीन की सिंथेसिस होती है, जैसा आपको पता है कि ट्रांसलेशन मैकेनिज्म के थ्रू, तो उस प्रोटीन को डिफरेंट सेल ऑर्गेनल में पहुंचाया जाता है और वो उस आ, मतलब उस मैकेनिज्म को मीन्स कि जब प्रोटीन साइटोसॉल में है तो उसको डिफरेंट सेल ऑर्गेनल में टारगेट किया जाता है और वहाँ पे उसको ट्रांसलोकेट किया जाता है। और इस टारगेट करने के लिए मीन्स कि प्रोटीन को आ, हर प्रोटीन हर ऑर्गेनल्स में नहीं पाई जाएगी, जिस प्रोटीन का जहाँ पे काम है या जो भी इन्वॉल्व है, जैसे हमारी बॉडी में बहुत सारे प्रोटीन है, सॉल्युबल प्रोटीन है, मेम्ब्रेन प्रोटीन है, बहुत सारे प्रोटीन है, तो उन प्रोटीन्स को क्या किया जाता है, डिफरेंट जहाँ पे जिसकी जैसी ज़रूरत होती है तो उसके लिए कुछ Targeting सीक्वेंसेस होते हैं या उनको हम लोग सिग्नल सीक्वेंसेस कहते हैं, उसके थ्रू वो डिफरेंट टारगेट पर पहुँचती है जहाँ उसको पहुँचना होता है और फिर वहाँ पर वो ट्रांसलोकेट हो जाती है। अब इसके बाद जैसे कि यहाँ पे एक फ्लो चार्ट बना हुआ है, इस फ्लो चार्ट से आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे साइटोसॉल में प्रोटीन की सिंथेसिस हुई। तो मान लीजिए कोई ये सेल है और इस सेल के अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या है, न्यूक्लियस है, यहाँ पे ये डीएनए है और डीएनए में ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस के थ्रू क्या बनता है, एमआरएनए का फॉर्मेशन होता है और ये एमआरएनए फिर साइटोसॉल में जाके प्रोटीन का फॉर्मेशन करता है और इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं ट्रांसलेशन। तो ट्रांसलेशन के थ्रू ये प्रोटीन बन गई और अगर इस ये प्रोटीन साइटोसॉल में ही रहती तो फिर ये तो कहीं यूज़ ही नहीं हो पाती, है ना। मीन्स कि परमानेंटली अगर प्रोटीन को टारगेट नहीं किया जाता, प्रोटीन की सॉर्टिंग नहीं की जाती, तो प्रोटीन परमानेंटली कहाँ रिसाइड करती, साइटोसॉल में रिसाइड करती। तो उस प्रोटीन को जो भी जहाँ रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग प्रोटीन को डिफरेंट सेल ऑर्गेनल में पहुँचाया जाता है। तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ ये बॉक्सेस बने हुए हैं, इन बॉक्सेस से आप समझ सकते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट मीन्स कि कहाँ कहाँ पे प्रोटीन को पहुँचाया जाता है। तो साइटोसॉल में जो प्रोटीन की सिंथेसिस होती है वो न्यूक्लियस में पहुँचती है, जब न्यूक्लियस में, में रिक्वायरमेंट होती है, पेरोक्सिसोम में, माइटोकॉन्ड्रिया में, प्लास्टिड क्लोरोप्लास्ट में, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, गोल्जी में, फिर जो इंडोसोम होते हैं या लाइसोसोम जो होते हैं उनमें इस तरह से पहुंचती है। और या कुछ सेक्रेटरी वेसिकल्स भी बनते हैं, मीन्स वेसिकल्स का मतलब कि एक स्मॉल वेसिकल्स का फॉर्मेशन करते हैं और उसके थ्रू भी प्रोटीन को की सॉर्टिंग की जाती है। तो और फिर अल्टीमेटली कहाँ तक पहुँचा रहे हैं, सेल के एक्सटीरियर तक भी पहुँचा सकते हैं, मीन्स कि सेल के बाहर अगर ज़रूरत है या मेम्ब्रेन पर, सेल के मेम्ब्रेन में ज़रूरत है तो वहाँ भी ये इस प्रोसेस के थ्रू पहुंचाया जा सकता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो एरोज बने हुए वो डिफरेंट कलर के हैं। तो यहाँ पे आप जो रेड कलर का एरो है जिसमें आप क्या देख रहे हैं कि लिखा हुआ है गेटेड, ठीक है, गेटेड ट्रांसपोर्ट। तो जब कोई प्रोटीन साइटोसॉल से न्यूक्लियस में आती है तो वो होती है गेटेड, क्योंकि आपको पता है न्यूक्लियस में क्या होते हैं, न्यूक्लियो न्यूक्लियस पोर पाए जाते हैं, न्यूक्लियस पोर कॉम्प्लेक्स पाया जाता है। और ये न्यूक्लियस पोर कॉम्प्लेक्स का फंक्शन क्या होता है, ये सेलेक्टिव गेटेड होता है। मीन्स कि पर्टिकुलर टाइप के प्रोटीन जो सेलेक्टिव होंगे, जो स्पोर से जा सकते वही प्रोटीन ये न्यूक्लियस के अंदर आएंगे। तो ये एक ऐसा एक अकेला मैकेनिज्म है, जब कोई भी प्रोटीन साइटोसॉल से न्यूक्लियस में आती है तो वो गेटेड ट्रांसपोर्ट के थ्रू आती है। इसके बाद जो ये ब्लू कलर के आप एरो देख रहे हैं, ये ये शो कर रहे हैं कि कैसे साइटोसॉल से माइटोकॉन्ड्रिया, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, पेरोक्सिसोम और प्लास्टिड में जो प्रोटीन आती है वो उसके लिए मैकेनिज्म होता है ट्रांस मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट। तो ट्रांस मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट का मतलब क्या होता है कि ऐसे ट्रांसपोर्ट जहां पे जैसे सपोज माइटोकॉन्ड्रिया है तो माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन पर आपको कुछ ट्रांसलोकेटर मिलेंगे। कैसे ट्रांसलोकेटर, उनको कहते हैं हम लोग membrane bound membrane bound transporters या ट्रांसलोकेटर्स आप कहिए, ट्रांसलोकेटर्स पाए जाते हैं। वो ट्रांसलोकेटर्स क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट करवाते हैं। तो इस तरीके से जो ट्रांस मेम्ब्रेन मीन्स की जो ट्रांस मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट है वहां पे क्या चाहिए कि मेम्ब्रेन बाउंड ट्रांसलोकेटर चाहिए। जैसे कि इसके लिए हमने यहाँ पे ई आर मीन्स की ई आर में ट्रांसलोकेटर्स पाए जाते हैं, अभी हम लोग आगे बात करने वाले हैं। और ये जो ट्रांसपोर्टर्स होते हैं, मतलब कि इसमें क्या होता है कि डायरेक्टली जो प्रोटीन होती है इन ट्रांसलोकेटर्स के थ्रू क्या कर दी जाती है, ट्रांसलोकेट कर दी जाती है। तो इस प्रोसेस को ये वाले जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो इन प्रोसेस में आप ये बता सकते हैं यहाँ पे ट्रांस मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट होता है। इसके बाद थर्ड जो कैटेगरी है वो वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट है। वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट मतलब कि इसमें क्या होता है कि ट्रांसपोर्ट वेसिकल्स के थ्रू होता है, मीन्स कि ट्रांसपोर्ट वेसिकल्स पाए जाते हैं और उन ट्रांसपोर्ट वेसिकल्स में वो पर्टिकुलर मीन्स प्रोटीन जिसको सॉर्टिंग करनी है वो वो रहती है। और वो जो वेसिकल्स होते हैं वो बड ऑफ होते हैं। बड ऑफ होके मतलब सपोज कि एक कोई ये आ, मतलब सपोज कि ये सेल है, यहाँ से वो बडिंग ऑफ होंगे प्रोटीन लेके और इसके बाद दूसरे किसी लोकेशन पे जाके ये फ्यूज हो जाएंगे। तो इस तरीके से ये क्या होते हैं, बडिंग ऑफ होते हैं एक मेम्ब्रेन से और दूसरे मेम्ब्रेन से जाके ये फ्यूज कर लेते हैं। तो इस तरीके से ये ट्रांसपोर्ट करते हैं। तो जैसे कि बहुत सारे ऐसे कंपोनेंट होते हैं जो कि जैसे सॉल्युबल मॉलिक्यूल्स हैं, तो वो सब वेसिकल्स के फॉर्म में मतलब प्रोटीन्स हैं वो ट्रांसपोर्ट होते हैं। और इसमें एक मीन्स प्रोटीन होता है, सॉल्युबल प्रोटीन होता है जो कि हेल्प करता है, जिसको हम लोग कार्गो कहते हैं। जब हम लोग वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम लोग इसका डिटेल देखेंगे। तो ये आपने ये समझ लिया कि यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा कि protein sorting के प्रोसेस में जब कोई भी प्रोटीन साइटोसॉल में सिंथेसाइज होती है ट्रांसलेशन मैकेनिज्म के थ्रू, तो उस प्रोटीन को डिफरेंट सेल ऑर्गेनेल में टारगेट किया जाता है और वहाँ पे ट्रांसलोकेट किया जाता है। जिस भी प्रोटीन की जहाँ रिक्वायरमेंट होती है उसके अकॉर्डिंग उसको वहाँ पे टारगेट कराया जाता है। तो इस प्रोसेस में तीन तरह के मैकेनिज्म होते हैं। या तो गेटेड ट्रांसपोर्ट हो सकता है, गेटेड ट्रांसपोर्टेड का एग्जाम्पल सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियस है। इसके बाद जो ट्रांस मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट है वहाँ पे जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, पेरोक्सिसोम, प्लास्टिड या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में हो सकता है। इसके बाद फिर यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से गोल्जी बॉडी में और गोल्जी बॉडी से लेट इंडोजोम, लाइजोजोम है ना, या अर्ली इंडोजोम, ये सारी जगह पे इस तरह से पहुंच रहा है। तो जहां पे ये दोनों तरफ एरो दिख रहा है, इसका मतलब ये है कि ये दोनों तरफ ट्रांसपोर्ट हो सकता है, जैसे कि न्यूक्लियस से साइटोसॉल, साइटोसॉल से न्यूक्लियस। इसी तरीके से यहाँ भी ये आप देख रहे हैं सेक्रेटरी वेसिकल्स किस तरह से गोल्जी में भी जा सकती है और गोल्जी से बाहर भी निकल सकती है। अब एक तो और फिर इसके बाद ये या मतलब कि जैसे आप यहाँ पे ये वाला लेट इंडोजोम का प्रोसेस देख रहे हैं, ठीक। तो इस तरीके से ये आप यहाँ पे इसके थ्रू समझ सकते हैं कि कैसे इस प्रोटीन को टारगेट करा जाता है। अब इसके बाद हम लोग आते हैं, क्योंकि जो protein sorting होती है वो दो तरह की होती है। दो तरह का मतलब कि जैसे आपको पता है कि जब कोई भी सेल, सपोज कि सेल के अंदर ये सिंथेसिस हुआ, किसका सिंथेसिस हुआ, मीन्स कि एमआरएनए, आपको पता है कि ये क्या है, राइबोसोम है, राइबोसोम की स्मॉल सब यूनिट है, ये लार्ज सब यूनिट है। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये एमआरएनए जब बाइंड करता है तो इसके बाद यहाँ पे देखिए प्रोटीन की ब्लू कलर का क्या दिख रहा है, प्रोटीन, इसकी सिंथेसिस हो रही है, प्रोटीन सिंथेसाइज हो रही है। तो अब प्रोटीन सिंथेसाइज होने के बाद प्रोटीन दो तरह से सॉर्टिंग की जा सकती है, दो तरह से। एक होता है को ट्रांसलेशनल, ठीक है, एक होता है co translational translocation, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जैसे जैसे ट्रांसलेशन होगा उसके साथ ही प्रोटीन को डिफरेंट सेल ऑर्गेनेल में ट्रांसलोकेट करा दिया जाए। और दूसरा क्या होता है, Post translational translocation. इस मैकेनिज्म में क्या होता है, इसमें ये होता है कि जब प्रोटीन सिंथेसिस हो जाए उसके बाद उसको टारगेट कराया जाए। तो इस तरह से आप यहाँ पे ये चीज़ देख सकते हैं। तो जो फर्स्ट वाला है, जैसे सपोज यहाँ पे ये एमआरएनए है, एमआरएनए के बाद फिर ये एमआरएनए, अब यहाँ पे क्या होता है कि हर जो भी प्रोटीन की सिंथेसिस हो रही है उस प्रोटीन को अगर co translational translocation है, मतलब कि ट्रांसलेशन के साथ साथ ही उसको ट्रांसलोकेट भी कराया जा रहा है। अब यहाँ पे ये कहाँ पे ट्रांसलोकेट की जा रही है, ईआर में, मतलब इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में इसको ट्रांसलोकेट कराया जा रहा है। तो उसी के साथ Translocation में अब यहाँ पे एक पर्टिकुलर टाइप के सीक्वेंसेस पाए जाते हैं। तो पहले आप ये समझिए कि किसी भी प्रोटीन को अगर टारगेट करना है तो उसके पास कुछ स्पेसिफिक Targeting सीक्वेंसेस होते हैं, या हम लोग उनको सॉर्टिंग सिग्नल भी कहते हैं। क्या क्या कह सकते हैं? सॉर्टिंग सिग्नल कह सकते हैं या Targeting सिग्नल कह सकते हैं, ठीक है। इस तरह के सीक्वेंसेस पाए जाते हैं। वो 15 टू 60 रेजिड्यू तक के हो सकते हैं, कुछ केसेस में वो 15-30 रेजिड्यू होते हैं, हम आपको बताएंगे किस केस में होते हैं। ये रेजिड्यूज के सीक्वेंसेस होते हैं। ये रेजिड्यूज का मतलब अमाइनो एसिड सीक्वेंसेस, हम्म, और ये इनको हम लोग सिग्नल पेप्टाइड भी कहते हैं, क्योंकि ये सिग्नल देते हैं कि प्रोटीन को किस जगह पे टारगेट करना है, प्रोटीन को किस जगह पे जाना है, तो इसलिए इनको Targeting सीक्वेंसेस कहते हैं, सॉर्टिंग सिग्नल कहते हैं या फिर सिग्नल पेप्टाइड कहते हैं। और कभी-कभी ये जो सिग्नल सीक्वेंसेस होते हैं वो पैच के फॉर्म में पाए जाते हैं। मीन्स कि सपोज कि कोई ये प्रोटीन है और यहाँ पे मान लीजिए कि एक पैच यहाँ पे पाया जा रहा, तो वो कुछ इस तरह का प्रोटीन में ही कुछ पैचेस टाइप का स्ट्रक्चर, मतलब एक ये सिग्नल सीक्वेंस ये, तो वो पैच लाइक का स्ट्रक्चर बना लेते हैं सिग्नल सीक्वेंसेस, जिसको हम लोग जक्स्टा पोजीशन सिग्नल के थ्रू ही इनका फॉर्मेशन होता है। जो पैच होते हैं, सिग्नल पैच का फॉर्मेशन कैसे होता है? जक्स्ट्रा, जक्स्ट्रा मतलब कि नियर बाई, तो एक एक मतलब सिग्नल सीक्वेंस यहाँ पे, एक यहाँ पे, तो ये क्या बनाएंगे, जक्स्टा पोजीशन एक अरेंजमेंट कर लेते हैं, थ्री डी अरेंजमेंट कर लेते हैं, और इसी थ्री डी अरेंजमेंट को हम लोग पैच, सिग्नल पैच भी कह सकते हैं। तो वो कुछ केसेस में ऐसा देखा गया है, लेकिन ज़्यादातर क्या होता है, सॉर्टिंग सिग्नल या Targeting सिग्नल्स पाए जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये क्या है, ईआर सिग्नल सीक्वेंसेस, मतलब कहने का कि अगर सिग्नल सीक्वेंसेस की बात करें तो अगर ईआर में प्रोटीन को टारगेट करना है तो उसके पास क्या होंगे, ईआर सिग्नल सीक्वेंसेस होंगे। अब ये इसके बाद यहाँ पे ये देखिए, जैसे ही ये मेम्ब्रेन में इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में गया, वैसे ही सिग्नल सीक्वेंसेस को क्लीव कर दिया जाता है। इसके लिए एक पेप्टाइडेज होता है, सिग्नल पेप्टाइडेज, जो कि सिग्नल को क्लीव कर देता है, क्योंकि प्रोटीन अपनी जगह पे टारगेट हो गई है। इसके बाद फर्दर उसको गोल्जी में पहुंचाया जाए, गोल्जी से फिर वो अगर प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जाए, लाइसोसोम में जाए, वेसिकल्स के फॉर्म में जा सकती है। तो इस तरीके से यहाँ पे इस प्रोसेस को कहा जाता है सेक्रीटरी पाथवे, ठीक है। इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, सेक्रीटरी, सेक्रीटरी पाथवे, ठीक। तो जो को ट्रांसलेशनल, जो आपको यहाँ पे दिख रहा है co translation translocation है, यहाँ पे ईआर, ईआर से गोल्जी, गोल्जी से फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जाए या फिर लाइसोसोम में जाए, तो इस पाथवे को कहा जाता है सिक्रीटरी पाथवे, ठीक है। इस पाथवे को सिक्रीटरी पाथवे कहा जाता है। और दूसरा जो पाथवे जो कि क्या है, नॉन मतलब सिक्रीटरी पाथवे है और ये पोस्ट ट्रांसलेशन ट्रांसलोकेशन है। इसका मतलब कि यहाँ पे प्रोटीन की सिंथेसिस के साथ साथ प्रोटीन को टारगेट भी करा दिया गया, लेकिन यहाँ के प्रोसेस में प्रोटीन पहले पूरी तरह से सिंथेसाइज हो जाएगी। साइटोसोलिक प्रोटीन, यहाँ पे साइटोसोल में ये प्रोटीन है, इसके बाद इस प्रोटीन पर सीक्वेंस लगाए जाएंगे, Targeting सीक्वेंस लगेंगे और Targeting सीक्वेंस के बाद जिस भी सेल ऑर्गेनेल के लिए इसके पास सीक्वेंस है फिर वो वहां पे ट्रांसलोकेट होगी। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये अगर सपोज ये माइटोकॉन्ड्रिया, तो आपको पता है माइटोकॉन्ड्रिया डबल, अ, मेम्ब्रेन, अ, मतलब ऑर्गेनेल होता है और इसके पास इन, इसके बीच में एक इंट्रासेलुलर स्पेस भी होता है, मतलब इंटर मेम्ब्रेन स्पेस भी होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो प्रोटीन आ रही है वो आउटर मेम्ब्रेन में टारगेट होगी, इनर मेम्ब्रेन में टारगेट होगी या अंदर आके मैट्रिक्स में टारगेट होगी। तो ये डिपेंड करता है डिफरेंट डिफरेंट ट्रांसलोकेटर पे या जिस तरह के उसके पास सिग्नल है। इसके बाद यहाँ पे जैसे सेम ऐसा ही क्लोरोप्लास्ट में भी होगा, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट में भी क्या होता है कि डबल मेम्ब्रेन सिस्टम होता है, या फिर यहाँ पे उसके मैट्रिक्स में, अ, वो किया जाए, सॉरी स्ट्रोम, स्ट्रोमा में किया जाए ट्रांसलोकेट, हम्म, यहाँ इसके मैट्रिक्स में किया जाए माइटोकॉन्ड्रिया के। अब यहाँ पे या फिर पेरोक्सिसोम में भी कर सकते हैं। तो ये सब आपको याद रखना है कि जब ईआर से गोल्जी, गोल्जी से प्लाज्मा मेम्ब्रेन लाइसोसोम में हो तो ये सिक्रीटरी पाथवे है। ये कैसा होता है, co translation translocation होता है। जब प्रोटीन को टारगेट कराया जाता है माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट और, अ, पेरोक्सिसोम में, तो ये किस प्रोसेस के through, post translation translocation के थ्रू होता है। हम्म, लेकिन इस केस में ऐसा आप बिल्कुल मत समझिएगा कि पूरा टोटल जितना भी ईआर और गोल्जी में ये प्रोटीन की सॉर्टिंग हो रही है सारी, अ, सिक्रीटरी पाथवे के थ्रू हो रही, कुछ ऐसे भी या ट्रांसलोकेटर के थ्रू हो रही, कुछ नॉन ट्रांसलोकेटर के थ्रू भी होती है। अभी हम आगे आपको बताएंगे कि कहाँ पे होती है, ठीक। तो यहाँ पे अब इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं कि, आ, जैसे कि अगर हम किसी भी, आ, सिक्रीटेड प्रोटीन की जो सिंथेसिस होती है, हम्म, तो जैसे एंजाइम है, हम्म, तो वो क-, क्या हो सकते हैं, मतलब कि जो भी प्रोटीन होती है वो एंजाइम्स हो सकते हैं या फिर प्रोटीन के फॉर्म में हो सकते हैं। तो उनको कहाँ कहाँ पे डिस्टाइन किया जाता है इस, इस protein sorting के प्रोसेस के थ्रू। ईआर में किया जाता है, गोल्जी कॉम्प्लेक्स में किया जाता है, लाइसोसोम में करा जाता है या इंटीग्रल मेम्ब्रेन में, अ, किया जाता है, हम्म, जो कि सिक्रीटेड प्रोटीन है। हम्म, और फिर इसके बाद, और ये शुरू कहाँ से होता है, साइटोसोलिक राइबोसोम से। अब इसके बाद अगर हम लोग ईआर सिग्नल सीक्वेंसेस, हाँ जो ये आ, हमने आपको ये सिग्नल सीक्वेंसेस बताए, तो ये सिग्नल सीक्वेंसेस नेसेंट, मतलब कि जब अभी न्यूली फॉर्म्ड पेप्टाइड है वहीं पे ये सिग्नल्स का मतलब अटैचमेंट मतलब लग जाते हैं। The ER signal sequences on nascent secretory protein consist of segment हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड, उसके पास कुछ हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड होते हैं, ठीक है, क्योंकि उसको मैं अभी हम आपको बताएंगे कि ट्रांसलोकेटर के अंदर उसको जाना होता है तो उसके पास कुछ हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड होते हैं जो कि जनरली एन टर्मिनस पे क्या होते हैं, पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से ये चीजें हो गई। अब ईआर क्या होता है? ईआर राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन, मतलब कि क्या होता है कि ये आरएनए प्रोटीन से मिलके बना होता है, ठीक है, प्रोटीन से मिलके ये बना होता है। अब इसके बाद अगर हम इसकी बात करें तो इसमें लार्ज सब यूनिट होता है, स्मॉल सब यूनिट होता है, दो तरह का होता है, एक रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है और एक स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। डबल मेम्ब्रेन सिस्टम है, ये आप जानते हैं। और इस मेम्ब्रेन, जब ये मेम्ब्रेन इंक्लोज करती है स्पेस को तो उसको हम लोग आ, मतलब ल्यूमेन कहते हैं, ईआर ल्यूमेन कहते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे आ, जो स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है तो उसके कुछ, क्योंकि स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और जो रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है दोनों के फंक्शन अलग अलग हैं। तो जैसे कि स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करता है, स्टेरॉयड हार्मोन की सिंथेसिस करता है इंडोक्राइन सेल्स में, या फिर डिटॉक्सिफिकेशन करता है लीवर का। अगर कोई ऐसे कंपोनेंट आ गए हैं जैसे सपोज एथेनॉल आ गया है तो उस केसेस में ये क्या करते हैं, डिटॉक्सिफिकेशन करते हैं लीवर का। इसके बाद सीक्वेस्टरिंग करते हैं, हम आयन का सीक्वेस्टर करते हैं। वहाँ पे आपको पता है कि इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बहुत सारा कैल्शियम होता है और जब ज़रूरत होती है तो वो कैल्शियम साइटोसॉल में आ जाता है, नहीं तो वो कहाँ स्टोर रहता है, वो स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में ही स्टोर रहता है। तो उसी में एक मैकेनिज्म है, जैसे कि आ, आपने ये जब मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है तो जो मसल्स में स्केलेटन मसल या कार्डियक मसल्स में जो ये स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पाए जाते हैं उनको हम लोग सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। तो ये मसल कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करते हैं। अब इसके बाद तो जो ये <clears throat> सॉरी जो ये आपको स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दिख रहे हैं तो ये सॉल्युबल साइटोसोलिक प्रोटीन को सिंथेसाइज करते हैं, या फिर एक्सट्रिंसिक मेम्ब्रेन प्रोटीन जैसे कि <clears throat> सॉरी एक्टिन और स्पेक्ट्रिन को पेरोक्सिसोमल प्रोटीन, क्लोरोप्लास्ट प्रोटीन इस सिंथेसिस करते हैं। इसके बाद अगर हम लोग रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात करें तो ये लार्ज क्वांटिटी में किस तरह के प्रोटीन को, जैसे कि जो सिक्रीटरी प्रोटीन, जैसे मान लीजिए एसिनार सेल्स में जो प्रोटीन पाए जाते हैं, ये एसिनार सेल्स पैंक्रियाज में पाए जाते हैं, उनमें उन प्रोटीन को सिक्रीट करेंगे, या फिर ये म्यूकस लाइसोसोम प्रोटीन होता है, इंटीग्रल प्रोटीन होता है, तो ये सारी प्रोटीन यहाँ पे रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के थ्रू सिंथेसाइज होते हैं। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट दिया गया है कि labelling experiment demonstrate the secretory protein are localized to ER lumen shortly after synthesis. मतलब कहने का कि ये प्रूफ करने के लिए कि protein sorting कहाँ पे जो प्रोटीन होती है वो ईआर ल्यूमेन में जाती है, तो उसको प्रूफ करने के लिए एक्सपेरिमेंट किया गया। इसमें क्या किया गया कि अमाइनो एसिड को लेबल्ड कर दिया गया, रेडियो लेबल्ड कर दिया गया। अब जब अमाइनो एसिड को रेडियो लेबल्ड कर दिया गया तो हम इन प्रोटीन्स को समझ सकते हैं, ये पहचान सकते हैं। इस तरह से यहाँ पे सिंथेसिस देखिए हो रही है। फिर इसके बाद क्या किया गया कि ये जो यहाँ पे जो सिंथेसिस हुई है, इसके बाद ये जो ईआर है इसको होमोजेनाइज कर दिया गया। होमोजेनाइज करके पूरे एक प्रोसेस के थ्रू उन माइक्रोसोम का फॉर्मेशन कर दिया गया। अब उन माइक्रोसोम को उठाया गया जिनके ऊपर जो राइबोसोम था वो अटैच था। इसके बाद क्या किया गया कि इसके बाद इन राइबोसोम को ट्रीट कर दिया गया डिटर्जेंट से। जब डिटर्जेंट से ट्रीट करा जाएगा तो जो राइबोसोम की मेम्ब्रेन होगी यहाँ पे, तो वो क्या हो जाएगी, क्लीव, मतलब कि ब्रेक हो जाएगी। और जब राइबोसोम की मेम्ब्रेन ब्रेक हो जाएगी तो हमने यहाँ पे प्रोटीएज ऐड किया और प्रोटीएज ऐड किया तो जो इसके अंदर प्रोटीन थी वो क्लीव हो गई। और फिर हम लोग उसको जो रेडियो लेबल्ड क्योंकि था तो हम उसको रिकॉग्नाइज कर पाएंगे कि जो सिक्रेटरी प्रोटीन थी वो डाइजेशन हो गया उसका। तो हम इससे, और इस वाले एक्सपेरिमेंट में क्या किया गया कि क्योंकि हमने डिटर्जेंट से ट्रीटमेंट नहीं दिया तो अब अगर हम प्रोटीएज ऐड भी करेंगे तो हमें यहाँ पे <clears throat> sorry यहाँ पे क्या होगा कि वो प्रोटीन एज it is रहेगी, वो डिग्रेड नहीं हो पाएगी, डाइजेशन नहीं होगा सिक्रेटरी प्रोटीन का। तो इससे, इस एक्सपेरिमेंट से हम ये पता लगा सकते हैं कि प्रोटीन कहाँ लोकलाइज होती है। प्रोटीन क्योंकि ये माइक्रोसोम किसका है, माइक्रोसोम ईआर से ही फॉर्मेशन हुआ है इस माइक्रोसोम का, तो हम इससे ये पता कर सकते हैं कि ईआर के अंदर जो जब कोई नई प्रोटीन सिंथेसाइज होती है तो जब उसको कहाँ पे ट्रांसलोकेट कर दिया जाता है, जैसे यहाँ पे सिंथेसिस हो रही तो ये यहाँ पे, ये इस तरह से यहाँ पे ट्रांसलोकेट है। तो इस तरह से आप यहाँ पे ये इस एक्सपेरिमेंट से ये प्रूव कर सकते हैं। इसके बाद फिर यहाँ पे आ, ये एक और एक्सपेरिमेंट है। इस एक्सपेरिमेंट में क्या देखा गया, the translocation of secretory protein into microsome is coupled to translation. अब इस एक्सपेरिमेंट में ये देखा गया कि जो ट्रांसलोकेशन है, मतलब प्रोटीन की जो सॉर्टिंग है, प्रोटीन जब मेम्ब्रेन के मतलब कि आ, जाती है, माइक्रोसोम के अंदर जा रही है, तो वो क्या है कि ट्रांसलेशन के साथ कपल्ड है। इस एक्सपेरिमेंट से ये पता लगाया गया। तो एक सेल फ्री प्रोटीन सिंथेसिस की गई, सपोज कि ये सेल फ्री प्रोटीन की सिंथेसिस की गई, इसमें आपको पता है कि जो हाइड्रोफोबिक एंड होता है, एन टर्मिनल पे सिग्नल सीक्वेंसेस पाए जाते हैं जो जिनमें कि हाइड्रोफोबिक सिग्नल सीक्वेंसेस होते हैं। तो यहाँ पे क्या है, hydrophobic N terminal signal sequences target nascent secretory protein to ER, जो कि ईआर प्रोटीन को मतलब कि जो नई प्रोटीन बनी उसको टारगेट करते हैं ईआर में। तो यहाँ पे देखिए क्या है कि completed protein with signal sequences, अब ये प्रोटीन पूरी सिंथेसाइज हो चुकी है। अब हमने क्या किया कि ये जो सेल फ्री प्रोटीन की सिंथेसिस हो गई, इसके पास सिग्नल सीक्वेंसेस भी हैं, और फिर हमने क्या किया कि यहाँ पे माइक्रोसोम ऐड कर दिया। माइक्रोसोम का मतलब कि जो हमने ईआर से क्या किया था, एक माइक्रोसोम का फॉर्मेशन कर लिया था, वेसिकल्स टाइप का फॉर्मेशन कर लिया था। अब अब हमने क्या किया कि जब इस प्रोटीन के साथ इसको हमने ऐड कर दिया, तो अब इस प्रोटीन को अगर ये सपोज कि को ट्रांसलेशन मीन्स कि co translation translocation नहीं होता तो क्या होता है कि ये प्रोटीन आ जाती, क्योंकि इसके पास सिग्नल सीक्वेंसेस हैं तो ये आ सकती थी, लेकिन ये प्रोटीन का इनकॉर्पोरेशन नहीं हुआ, ठीक है, माइक्रोसोम के अंदर नहीं हुआ, और सिग्नल सीक्वेंसेस भी एज it is उनका भी कोई रिमूवल नहीं हुआ। इसके बाद हम हमने क्या किया कि दूसरी सेल फ्री प्रोटीन की सिंथेसिस की, लेकिन उस सिंथेसिस के साथ साथ हमने माइक्रोसोम को भी पहले ही ऐड कर दिया जब प्रोटीन की सिंथेसिस हो रही, सेल तो नहीं है लेकिन माइक्रोसोम है। तो ऐसे केस में हमने क्या देखा कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि प्रोटीन की सिंथेसिस के साथ साथ प्रोटीन टारगेट भी हो रही है, कहाँ पे, माइक्रोसोम। हम्म, माइक्रोसोम क्योंकि ईआर का ही फॉर्म है, तो इसमें क्या हुआ, co translation transport of protein into microsome and removal of signal sequences, और सिग्नल सिग्नल सीक्वेंसेस का क्या हो गया, रिमूवल हो गया। तो इस तरीके से mature protein chain without signal sequences और सिग्नल सीक्वेंसेस क्लीव हो जाते हैं, क्योंकि जब प्रोटीन को टारगेट करा दिया गया जहां उसकी जरूरत है, तो इसके बाद फिर इन सिग्नल सीक्वेंसेस की जरूरत नहीं है, तो इसलिए ये क्लीव हो जाते हैं। तो इस एक्सपेरिमेंट से हमें क्या पता चला, इस एक्सपेरिमेंट से हमें ये पता चला कि जो ईआर होता है, ईआर में क्या हो रहा है कि सिग्नल सीक्वेंसेस के सॉरी ट्रांसलेशन के साथ साथ ट्रांसलोकेशन हो रहा है, और जो ये सिग्नल सीक्वेंसेस पाए जाते हैं ये 16 टू टू 30 रेजिड्यू के ईआर सिग्नल सीक्वेंसेस पाए जाते हैं। हम्म, ऐसे हमने आपको नॉर्मली बताया कि 15 टू 60 सीक्वेंसेस हो सकते हैं Targeting सीक्वेंस, लेकिन इस केस में कितने होते हैं, 16 से 30 रेजिड्यू के ईआर सिग्नल सीक्वेंसेस पाए जाते हैं। तो इससे हमें ये पता चल गया कि जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में co translation translocation होता है। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हम्म, आगे बढ़ते हुए जैसे कि आ, यहाँ पे एक लिखा हुआ है, in co translation translocation the signal recognition particle first recognise and bind to ER signal sequences on a nascent secretory protein. अब देखिए, अब हम लोगों को मैकेनिज्म देखना है कि ये प्रोसेस, ये तो हमने, ये आपने एक्सपेरिमेंट से ये तो प्रूफ हो गया कि co translation translocation होता है, लेकिन ये ट्रांसलोकेशन होता कैसे है, हमें ये जानना है कि ये ट्रांसलोकेशन का मैकेनिज्म क्या है। तो इस ट्रांसलोकेशन मतलब कि जो प्रोटीन सिंथेसाइज हो गई है साइटोसॉल में और वो ईआर में आ रही है, ठीक है, ईआर में अगर वो ट्रांसलोकेट की जा रही है तो उस ट्रांसलोकेशन के प्रोसेस में क्या मैकेनिज्म है। को ट्रांसलेशन है ये तो समझ गए कि जब यहाँ पे राइबोसोम अटैच होगा उसके साथ साथ प्रोटीन भी ट्रांसलोकेट होगी, तो वो कैसे ट्रांसलोकेट होगी उसके लिए क्या मैकेनिज्म होता है। तो उसके लिए एक पार्टिकल्स पाया जाता है, उस पार्टिकल का नाम होता है signal recognition particle, जिसको हम लोग शॉर्ट में कहते हैं एसआरपी, ठीक है, signal recognition particles SRP, जो कि सबसे पहले मतलब कि जैसे ही कोई प्रोटीन सिंथेसाइज हुई, मान लीजिए ये आपका इस तरह से यहाँ पे आ, आपको पता है स्मॉल सब यूनिट से यहाँ पे एमआरएनए ये जुड़ा हुआ है, एमआरएनए ये यहाँ पे ऐसे प्रोटीन और यहाँ पे ये एक सिग्नल सीक्वेंस, ठीक है, ये सिग्नल सीक्वेंस। तो सबसे पहले क्या होता है, एक एसआरपी होता है। ये एसआरपी क्या करता है, मान लीजिए ये एसआरपी है, ये एसआरपी रिकॉग्नाइज करता है इस सिग्नल सीक्वेंस को, और इस सिग्नल सीक्वेंस को रिकॉग्नाइज करके अब मान लीजिए ये ईआर है और ईआर के पास यहाँ पे एक इसका ऐसे बनाते हैं, ठीक है, ये ईआर है और इसके पास इस एसआरपी, जो ये एसआरपी है, ये एसआरपी का एक रिसेप्टर है, तो ये क्या हो गया, srp receptor, ठीक है, srp receptor. तो अब इसने क्या किया, इसने इस प्रोटीन के सिग्नल सीक्वेंस को रिकॉग्नाइज किया और इस एसआरपी का रिसेप्टर कहाँ है, ईआर के पास, और ये इससे इस तरह से बाइंड करता है, कॉम्प्लेक्स बनाता है। तो सबसे फर्स्ट स्टेप ये होता है। तो हमें सबसे पहले क्या जानना होगा, एसआरपी के बारे में जानना होगा। The SRP and SRP receptor, क्योंकि दो चीजें हैं, हमने आपको बताया एक एसआरपी है और एक क्या है, srp receptor है। srp receptor कहाँ पाया जाएगा, ईआर मेम्ब्रेन के पास पाया जाएगा, और एसआरपी कहाँ है, srp particles है जो कि फ्रीली साइटोप्लाज्म में है, ठीक है। तो इसने किस किसको रिकॉग्नाइज किया, इसने रिकॉग्नाइज कर लिया इस जो प्रोटीन नई सिंथेसाइज हो रही है उसके ईआर सिग्नल को रिकॉग्नाइज कर लिया, और फिर ये कॉम्प्लेक्स पूरा यहाँ पे आके ऐसे बाइंड हो गया। एसआरपी और srp receptor दोनों ही जीटीपी हाइड्रोलेज एक्टिविटी रखते हैं, ठीक है। अभी हम आपको आगे इसके बारे में और क्लियर करेंगे। SRP SRP receptor then mediate insertion of nascent secretory protein into translocon, और इसके बाद अब आपको इस ईआर मेम्ब्रेन के पास एक ट्रांसलोकेटर भी मिलेगा, ठीक। तो अब क्या करते हैं, ये दोनों जब कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं एसआरपी और srp receptor, जिसके पास एसआरपी ने किसको बाइंड करके रखा है, जो नेसेंट प्रोटीन का फॉर्मेशन हुआ है उसको बाइंड करके रखा है। अब ये कॉम्प्लेक्स किसको ट्रांसलो जो ट्रांसलोकॉन है उसमें इंसर्शन कराएंगे प्रोटीन का। Hydrolysis of GTPase GTP by SRP and its receptor drive its docking process. Means कहने का कि जो ये प्रोटीन, जो सपोज कि ये वाली जो प्रोटीन है, और जब ये प्रोटीन यहाँ पे ट्रांसलोकेटर में अंदर आएगी, तो जब ट्रांसलोकेटर में अंदर आएगी तो इसके लिए एटी मतलब एनर्जी की जरूरत है। तो ये क्या करते हैं, जीटीपी की हाइड्रोलिसिस करते हैं। कौन, एसआरपी और srp receptor. और इस तरीके से ट्रांसलोक जो ट्रांसलोकॉन होता है वो कंटिन्यू करता है कि ये अंदर प्रोटीन आ जाए। और इसके अलावा और कोई एडिशनल एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ती है, सिर्फ कौन सी एनर्जी, जो एसआरपी और srp receptor के पास जीटीपी हाइड्रोलाइज करके एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, उसके थ्रू ही उस पॉलीपेप्टाइड को अंदर पहुंचा दिया जाता है। अब हम लोग एसआरपी के स्ट्रक्चर को देखेंगे, क्योंकि एसआरपी एक इतना इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल हो गया जो कि हेल्प कर रहा है पूरी नई पॉलीपेप्टाइड जो बनी है, जिसके पास ईआर सिग्नल सीक्वेंस है, उसको रिकॉग्नाइज करके srp receptor के साथ बाइंड करके ट्रांसलोकेटर में अंदर ले जाना, ये इसका काम है। तो अब हम लोग एसआरपी के स्ट्रक्चर की बात करते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, signal recognition particle बोलते हैं। और इसका एक रिसेप्टर भी होता है जो कहाँ पाया जाता है, ईआर के पास, अभी हमने बताया है, आपको पता है। और ये एसआरपी कहाँ पे हेल्प करता है, जहाँ पे co translation translocation होता है, जहाँ पे ट्रांसलेशन के साथ साथ प्रोटीन को टारगेट कराया जाता है, वहां पे इस तरह के पार्टिकल्स काम करते हैं। और इसमें टू जीटीपेज हाइड्रोलाइजिंग प्रोटीन मींस की जो co translation translocation है, इसमें दो जीटीपी हाइड्रोलाइजिंग प्रोटीन इन्वॉल्व होती है। वो दो जीटीपी हाइड्रोलाइजिंग प्रोटीन कौन सी हैं, एसआरपी और srp receptor. ठीक है, एसआरपी और srp receptor. अब हम लोग एसआरपी स्ट्रक्चर की बात करते हैं। तो जो एसआरपी होता है वो कि, कितने का न्यूक्लियोटाइड का बना होता है, 300 न्यूक्लियोटाइड का ये आरएनए होता है। ठीक है, इसके बाद फिर यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो यहाँ पे जो ये आरएनए होता है, जो ये आपको आरएनए दिख रहा है, इस आरएनए को हम लोग बोलते हैं, इस आरएनए का नाम अगर हम लोग मैमेलियन की क्योंकि हम लोग बात कर रहे हैं तो इस आरएनए का नाम होता है seven S L S C R N A. ठीक है, इसको आप याद कर लीजिए कि जो srp particle मैमेलियन के केस में जो होता है तो उसका जो आरएनए होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, seven S L S C R N A. और, और इसके पास सिक्स प्रोटीन होती हैं। इसके पास क्या होती है, सिक्स प्रोटीन होती हैं, जिनका नाम होता है P nine, P fourteen, P nineteen, P fifty four, P sixty eight, P seventy two. और इनके जो नाम हैं, ये जो आप देख रहे हैं, इसके नाम इसलिए ये जो नंबरिंग दी गई है ये इनके मॉलिक्यूलर वेट मतलब किलो डाल्टन में है, उसके अकॉर्डिंग इनको दिया गया है।
हम्म तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि सपोज कि P9 है तो वो कितने किलो डाल्टन की, 9 किलो डाल्टन की प्रोटीन है, ठीक। तो यहाँ पे क्या होता है, जो एसआरपी होता है वो दो चीजों से मिलके बना होता है, आरएनए से मिलके बना होता है और सिक्स प्रोटीन से मिलके बना होता है। तो जो आरएनए होता है उस आरएनए को हम लोग क्या बोलते हैं, seven S L S C RNA बोलते हैं। और इसको seven S L S C RNA इसलिए कहा गया है क्योंकि ये ट्रांसक्रिप्ट होता है आरएनए पॉलीमरेज थर्ड से, और इसमें सीक्वेंस होमोलॉगी पाई जाती है। सीक्वेंस होमोलॉगी पाई जाती है किससे, विद, आपने सीक्वेंस सुना होगा आलू, जिसको हम लोग साइन बोलते हैं, इसलिए इसका नाम ये रखा गया है, ठीक। अब इसके बाद तो यहाँ पे आ, क्या हो गया कि आप यहाँ पे लिखा है कि all protein except P fifty four bind directly to RNA, मतलब कि P54 आप यहाँ पे देख भी रहे हैं कि जैसे कि यहाँ पे पूरा आरएनए का स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि पूरा आरएनए का स्ट्रक्चर है। तो आरएन सारे प्रोटीन ने तो आरएनए से बाइंड करके रखा है, लेकिन P54 ने आरएनए से डायरेक्टली बाइंड करके नहीं रखा है, और इसी एंड पर ईआर सिग्नल बाइंड करता है। मीन्स कि जैसे ये आप राइबोसोम है, ये यहाँ पे एमआरएनए, ये प्रोटीन है और यहाँ पे ये सिग्नल सीक्वेंस है। तो इस वाले एंड से जो ये नेसेंट प्रोटीन या न्यूली सिंथेसाइज प्रोटीन है जिसके पास ईआर सिग्नल सीक्वेंस है, तो इस इस वाली प्रोटीन, इस वाला एंड जो ये ईआर सिग्नल सीक्वेंस है, ये एंड किससे बाइंड करता है, जो ये P54 protein होती है ये इससे बाइंड करती है। तो बाइंड ईआर सिग्नल सीक्वेंसेस। और ये दो जो यूनिट होती है, कौन सी unit, P sixty eight, P seventy two require for the protein translocation, protein के ट्रांसलोकेशन में हेल्प करती हैं। और ये वाली जो यूनिट पी नाइन और पी फोर्टीन है ये इंटरेक्ट करती है राइबोसोम से। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा इनका फंक्शन होता है। अब जो एसआरपी है, तो एसआरपी क्या का एक एंड क्या करता है, जैसे आप ये वाला एंड देखिए तो ये srp particle जो है इसका एक एंड क्या कर रहा है, एक एंड तो सिग्नल सीक्वेंस से बाइंड कर रहा है, दूसरा एंड क्या कर रहा है, दूसरा एंड राइबोसोम से बाइंड कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे अभी आगे हम लोग इसका पूरा मैकेनिज्म देखेंगे तो आप देखेंगे कि किस तरह से एसआरपी एक एंड पर ईआर सिग्नल सीक्वेंस से बाइंड कर रहा है और दूसरे एंड पे राइबोसोम से बाइंड कर रहा है। हम्म? अब इसके बाद हम लोग, तो हम लोगों ने क्या देख लिया, हम लोगों ने ये एसआरपी का स्ट्रक्चर देख लिया, ठीक। अब हम लोग आगे देखेंगे, हम्म, और आगे हम लोग क्या देखेंगे कि जो हम लोग ट्रांसलोकेटर की बात करें, आपने एसआरपी देखा, अब इसके बाद हम लोग ट्रांसलोकेटर की बात करेंगे। तो यहाँ पे जो ट्रांसलोकॉन, जहां से नेसेंट पॉलीपेप्टाइड जो बनती है वो जो जा रही है अंदर, कहाँ, किसके अंदर, ल्यूमेन के अंदर जाती है, तो उसमें जो ट्रांसलोकेटर का इन्वॉल्वमेंट है हम लोग उसको देखेंगे। A protein line channel within a membrane 60S ribosome subunit is align with pore of translocon. तो क्योंकि आपको पता है कि थर्टी सपोज अगर यहाँ पे तो आ, ये यूकैरियोट का दिया हुआ है, तो इस वाले जो स्मॉल सब यूनिट है यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि 40S से यहाँ पे एमआरएनए है, यहाँ पे ये आ, जो लार्ज सब यूनिट है यहाँ से क्या हो रहा है कि यहाँ पे ये इस तरह से नेसेंट पॉलीपेप्टाइड चेन बन रही है और वो पॉलीपेप्टाइड चेन ट्रांसलोकॉन के थ्रू कहाँ आ रही है, इस इसके अंदर आ रही है, किसके, ल्यूमेन के अंदर। तो जो ये ट्रांसलोकॉन होता है, ये ट्रांसलोकॉन का भी इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेक सिक्सटी वन कॉम्प्लेक्स। जो ट्रांसलोकॉन है उसका नाम क्या है, सेक सिक्सटी वन कॉम्प्लेक्स। और सेक सिक्सटी वन कॉम्प्लेक्स जो होता है वो किससे मिलके बना होता है, ये एक इंट्रीगल मेम्ब्रेन प्रोटीन है, ठीक है, क्योंकि ये देखिए मेम्ब्रेन ईआर मेम्ब्रेन में इस तरह से ये इंट्री इंटीग्रेट है, तो इसलिए ये इंट्रीगल मेम्ब्रेन प्रोटीन है। तो जब इंट्रीगल मेम्ब्रेन प्रोटीन है तो वहां पे हेलाइसेस होंगे, तो टेन मेम्ब्रेन स्पैनिंग हेलाइसेस पाए जाते हैं। कितने मेम्ब्रेन, टेन मेम्ब्रेन हेलाइसेस पाए जाते हैं। और यहाँ पे थ्री स्मॉल प्रोटीन पाई जाती है, सॉरी यहाँ पे थ्री लिख दीजिए, कौन सी, कौन कौन सी पाई जाती है, थ्री प्रोटीन्स पाए जाते हैं small, Sec sixty one alpha, Sec sixty one alpha, ठीक है, सेक सिक्सटी वन अल्फा और Sec sixty one beta, Sec sixty one gamma, ये तीन प्रोटीन। और यहाँ पे जो देखिए ये ट्रांसलोकॉन का स्ट्रक्चर बना है, तो ये क्रॉस लिंक कर रहा है जो न्यू, न्यू, न्यूली पॉलीपेप्टाइड आ रही है, तो ये जो सेक सिक्सटी वन यहाँ पे ये सेक सिक्सटी जो अल्फा वाला सब यूनिट है वो यहाँ पे बीच में इस तरह से रहता है, हम्म, और ये यहाँ पे इसी में एक क्रॉस लिंकिंग एजेंट पाया जाता है जो कि पॉलीपेप्टाइड चेन को यहाँ पे आ, मतलब एक तरीके से बाइंड करके रखता है, ठीक। अब ये इसका किसका ट्रांसलोकॉन का स्ट्रक्चर हो गया। अब हम लोग इसके मैकेनिज्म को देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे इसका पूरा मैकेनिज्म दिया हुआ है कि किस तरह से ये प्रोसेस होता है। तो ये ये क्या है, ये यहाँ पे सपोज कि ये एमआरएनए की, ये देखिए ये एमआरएनए पूरा हो गया। अब ये कैसे वन बाय वन क्या प्रोसेस हो रहा है यहाँ पे आप लोग देखिए। तो यहाँ पे जैसे सपोज कि ये न्यूली पॉलीपेप्टाइड की सिंथेसिस हो रही है, ठीक, यहाँ पे ये क्या है, सिग्नल सीक्वेंसेस हैं, और सिग्नल सीक्वेंसेस कहाँ होते हैं, एन टर्मिनस पर होते हैं। और ये सिग्नल सीक्वेंसेस कितने हो सकते हैं, पंद्रह से पैंतीस अमाइनो एसिड रेजिड्यू के हो सकते हैं, पंद्रह से पैंतीस अमाइनो एसिड रेजिड्यू के हो सकते हैं। और इन सिग्नल सीक्वेंसेस में six non polar amino acid पाए जाते हैं। कहाँ पे, एन टर्मिनस पे, इस पॉलीपेप्टाइड में six non polar amino acid पाए जाते हैं।
अब सबसे पहले क्या होता है, जैसा कि हम लोगों ने अभी एसआरपी की बात की, ठीक है, एसआरपी की बात की हम लोगों ने एसआर, एसआरपी के पूरे इस स्ट्रक्चर को देखा, तो हमने क्या बताया था कि एसआरपी का एक एंड जो कि पी फिफ्टी फोर प्रोटीन पाई जाती है वो इंटरेक्ट करता है सिग्नल सीक्वेंसेस से और दूसरा एंड राइबोसोम से इंटरेक्ट करता है। तो अब सबसे पहले क्या करता है, देखिए ये एसआरपी है, एसआरपी के एक एंड ने क्या किया, ये सिग्नल सीक्वेंसेस से इंटरेक्शन किया, हम्म, सिग्नल रिकॉग्निशन पार्टिकल, इस, इस पार्टिकल ने इससे रिकॉग्नाइज किया। अब ये देखिए ईआर मेम्ब्रेन है, ईआर मेम्ब्रेन का ये क्या है, साइटोसोलिक एंड है, ये क्या है, ये साइटोसोलिक एंड आपको दिख रहा है, ये क्या है, ये ईआर का ल्यूमेन है। अब इसके बाद यहाँ पे ये, ये जो ब्लू कलर का दिख रहा है ये क्या है, ट्रांसलोकॉन है, ठीक। कौन सा ट्रांसलोकॉन, ये ट्रांसलोकॉन जो हम लोगों ने अभी इसकी बात की, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेक्स सिक्सटी वन कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, ट्रांसलोकॉन हो गया। अब इसके बगल में ही क्या पाया जाता है, srp receptor पाया जाता है। और ये srp receptor के दो सब यूनिट होते हैं, एक अल्फा होता है और एक बीटा होता है, ठीक। तो srp receptor के दो सब यूनिट होते हैं, अल्फा बीटा। जो बीटा सब यूनिट होता है वो मेम्ब्रेन में इंटीग्रेट करता है और जो अल्फा सब यूनिट होता है वो एसआरपी यहाँ पे ये देखिए इस तरह से ये बाइंडिंग करेगा, ठीक। तो अब नेक्स्ट स्टेप क्या हुआ कि srp particle ने न्यूली सिंथेसाइज जो सिग्नल पॉलीपेप्टाइड है जिसपे सिग्नल सीक्वेंसेस पाए जाते हैं उससे बाइंड किया। बाइंड करने के बाद इसने क्या किया, ट्रांसलोकेट कराया इस पूरे के पूरे जो ये न्यूली सिंथेसाइज प्रोटीन है इसको कहाँ पे, क्योंकि एसआरपी का रिसेप्टर कहाँ है, मेम्ब्रेन पर, तो ये अपने रिसेप्टर से जैसे ही रिकॉग्नाइज करेगा ये यहाँ पे इससे बाइंड कर लिया। तो एसआरपी ने अपने srp receptor से बाइंड कर लिया। और अभी देखिए ट्रांसलोकॉन क्या है, क्लोज है। इसके बाद अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप ये होगा क्योंकि एसआरपी और जो srp receptor है दोनों ही क्या है, दोनों ही जीटीपी हाइड्रोलिस मतलब हाइड्रोलिसिस कर सकते हैं। तो जीटीपी की ये हाइड्रोलिसिस करेंगे, जब जीटीपी की हाइड्रोलिसिस करते हैं तो एनर्जी मिलती है और उस एनर्जी के थ्रू ये जो न्यूली सिंथेसाइज जो, जो पॉलीपेप्टाइड है उसको कहाँ पे लोकेट करवाते हैं, ट्रांसलोकॉन में लोकेट करवाते हैं। और ये क्योंकि एनर्जी मिल रही है तो ट्रांसलोकॉन भी क्या होता है, ओपन हो जाता है। तो ट्रांसलोकॉन के लिए एनर्जी कहाँ से मिल रही है, एनर्जी ये जीटी, ये हाइड्रोलिसिस करके जीटीपी हाइड्रोलिसिस करके यहाँ पे जीडीपी का फॉर्मेशन हो गया, जीटीपी से यहाँ पे एनर्जी मिली और ये ओपन हो गया। अब जैसे ही ये इसने ट्रांसलो ट्रांसलोकॉन में क्या कर दिया, इसको डायरेक्ट कर दिया इस पॉलीपेप्टाइड को, तो वैसे ही ये srp particle रिलीज हो जाता है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, क्योंकि प्रोटीन अपने टारगेट पर पहुंच चुकी है, अब इसके पास जो ये सिग्नल सीक्वेंसेस, अब इसकी तो जरूरत है नहीं, तो यहाँ पे पाया जाता है सिग्नल पेप्टाइडेज और ये सिग्नल को क्लीव कर देता है और ये फिर सिग्नल क्लीव हो जाते हैं। और इस तरह से क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी एमआरएनए है ही, तो ये अब आगे चल के जब न्यूली सिंथेसाइज प्रोटीन को ट्रांसलोकेट कराया जाता है और फिर प्रोटीन की सिंथेसिस कंटिन्यू होती रहती है और फिर यहाँ पे प्रोटीन प्रॉपर फॉर्म में, फोल्डेड फॉर्म में ईआर मेम्ब्रेन में आ गई और फिर जब पूरी सिंथेसिस हो जाती है तो यहाँ पे एमआर जो राइबोसोम है वो हट जाता है। तो इसको, इसमें आप क्या देख रहे हैं, इसमें आप ये देख रहे हैं कि ट्रांसलेशन के साथ साथ ट्रांसलोकेशन कराया जा रहा है। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, co translation translocation of secretory protein across the ER membrane. ER membrane में किस तरह से ट्रांसलोकेशन कराया जाता है वो पूरा यहाँ पे प्रोसेस दिया हुआ है। तो एक बार आप फिर से सुन लीजिए, ये co translation translocation है। इसमें ईआर में क्या होता है, ईआर में ट्रांसलोकेशन कराया जाता है प्रोटीन का, तो सबसे पहले क्या होता है, राइबोसोम होता है। राइबोसोम में जैसे ही नेसेंट पॉलीपेप्टाइड की सिंथेसिस होती है उसमें ईआर सिग्नल एन टर्मिनस पे पाए जाते हैं, जिसमें कि सिक्स हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड पाए जाते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि जो srp particle होता है वो ईआर सिग्नल सीक्वेंसेस को रिकॉग्नाइज करता है। रिकॉग्नाइज करके इसका रिसेप्टर ईआर मेम्ब्रेन पे पाया जाता है, वो एसआरपी को रिकॉग्नाइज करता है, srp receptor, और ये यहाँ पे कॉम्प्लेक्स बना लेता है। इसके बाद फिर क्या होता है, ये जीटीपी हाइड्रोलिसिस करते हैं और हाइड्रोलिसिस करके इसको एनर्जी मिलती है और ट्रांसलोकन ओपन हो जाता है। जब ट्रांसलोकन, सॉरी, ट्रांसलोकन ओपन होता है ये ट्रांसलोकेटर, तो फिर क्या होता है कि ये जो नेसेंट पॉलीपेप्टाइड है ये अंदर आ जाती है और सिग्नल पेप्टाइडेस क्लीव हो जाते हैं, सॉरी सिग्नल सीक्वेंसेस क्लीव हो जाते हैं किसके थ्रू, सिग्नल पेप्टाइडेस के थ्रू, और फिर ये प्रोटीन सिंथेसिस कंटिन्यू होती है। इस तरह से ये प्रॉपर फॉर्म में प्रोटीन का फॉर्मेशन कर लेती है। तो इस तरीके से ये ईआर में प्रोटीन को ट्रांसलोकेट कराया जाता है। हम लोग ईआर में, ईआर मेम्ब्रेन में जो पोस्ट ट्रांसलेशन ट्रांसलोकेशन के थ्रू प्रोटीन की सॉर्टिंग होती है हम लोग उसको देखते हैं। तो इस केस में जहाँ पे प्रोटीन का पूरा फॉर्मेशन हो चुका है, होने के बाद उस प्रोटीन पर ईआर मीन्स की सिग्नल सीक्वेंसेस लगते हैं और उन सिग्नल सीक्वेंसेस के बाद उनको ट्रांसलोकेट कराया जाता है ईआर मेम्ब्रेन में। तो ऐसे केसेस में जैसे हम लोगों ने अभी पढ़ा कि को ट्रांसलेशन मीन्स कि आपने देखा था कि वहाँ पर राइबोसोम अटैच था और उसके साथ साथ प्रोटीन की सिंथेसिस भी हो रही थी और साथ में आ, क्या कहते हैं ट्रांसलोकेशन भी हो रहा था। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं, यहाँ पे पूरी प्रोटीन सिंथेसाइज हो जाएगी, सिंथेसाइज होने के बाद उसको ट्रांसलोकेट किया जाएगा। तो इस तरह के मैकेनिज्म के लिए एक, एक पर्टिकुलर टाइप का मेम्ब्रेन में कॉम्प्लेक्स होता है, उस कॉम्प्लेक्स को हम लोग बोलते हैं सेक्स सिक्सटी थ्री कॉम्प्लेक्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेक्स सिक्सटी थ्री कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। और सेक्स सिक्सटी थ्री कॉम्प्लेक्स किससे बाउंड करता है, बिप से। बिप क्या है, बिप एक्चुअली में बाइंडिंग प्रोटीन, इसीलिए इसका नाम बिप, बाइंडिंग का बी आई और पी का सॉरी पी लिया गया है प्रोटीन का। तो बिप जो कि क्या होता है, ये एक टाइप के एचएसपी होते हैं। एचएसपी मतलब हीट शॉक प्रोटीन, ठीक है, जैसा आपने एचएसपी सेवेंटी पढ़ा होगा, ठीक है, प्रोटीन फोल्डिंग वगैरह में। तो ये क्या होता है, बिप जो होता है वो क्या करता है, बाउंड करता है एटीपी से, और इस तरह से ये जो बिप जब एटीपी से बाउंड बाउंड करेगा तो ये हाइड्रोलिसिस करके एनर्जी देगा। तो सेक्स सिक्सटी थ्री से बिप का कॉम्प्लेक्स बनता है, ठीक। तो सेक्स सिक्सटी थ्री और बिप ये एसोसिएट हो जाते हैं, और इसके बाद ये जो ये जो आपको ट्रांसलोकॉन दिख रहा है, ये ट्रांसलोकॉन क्या है, सेक्स सिक्सटी वन है, ठीक है, आपको ये याद रखना है, सेक्स सिक्सटी वन है। तो इस कॉम्प्लेक्स से फिर एसोसिएटेड होते हैं, क्योंकि जो हम लोगों ने अभी इसके पहले को ट्रांसलेशन वाला पढ़ा तो वहां पे हमने देखा एसआरपी और srp receptor, जो एसआरपी था और एसआरपी जो रिसेप्टर है दोनों के पास क्या थी, जीटीपी हाइड्रोलाइजिंग एक्टिविटी थी। तो वो क्या कर रहे थे कि एनर्जी वहां से मिल रही थी उनको। इस केस में क्योंकि ऐसा एसआरपी का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो इस केस में क्या हो रहा है कि यहाँ पे जो एनर्जी है वो हमें हीट शॉक प्रोटीन एटीपी की हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, और उस एनर्जी को यूज करके यहाँ पे इस पॉलीपेप्टाइड को यहाँ पे अंदर लाया जा रहा है। तो जो ये आप फर्स्ट स्टेप में यहाँ पे देखिए, ये पॉलीपेप्टाइड की सिंथेसिस हो चुकी है, इसके पास ये सिग्नल सीक्वेंसेस लगे हुए हैं। अब इसके बाद ये पॉलीपेप्टाइड रैंडमली मीन्स कि फोर्सफुली, एक तरीके से फोर्स वाला मैकेनिज्म है, क्योंकि ये एनर्जी के थ्रू इसको ट्रांसलोकॉन में एक तरीके से ये पुल किया जा रहा है, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो ये जो आपको एरो दिख रहा है ये एक तरीके से रैंडम स्लाइडिंग है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये धीरे से पॉलीपेप्टाइड चेन जब यहाँ पे, क्योंकि इसके पास सीक्वेंसेस हैं आई, इसके बाद ये सेक्स सीक्वेंस ने एचएसपी प्रोटीन बिप से बाइंड किया, यहाँ पे अटैच हुई, इसने एटीपी की हाइड्रोलिसिस की और इस पॉलीपेप्टाइड से बाइंड कर लिया बिप ने एनर्जी को यूज करके, और इसने इसने इस तरह से दूसरा एचएसपी आया, बहुत सारे एचएसपी आके बाइंड करके इस प्रोटीन को क्या कर लेते हैं, पुल कर लेते हैं और पुल करके ये आ, अंदर पहुंचा देते हैं। और इसके बाद फिर फर्दर क्या होता है, यहाँ से हट जाता है और इसके ऊपर एटीपी बाइंड करता है, तो ये यहाँ से रिमूव हो जाता है और फिर इसी एटीपी को यहाँ पे फर्दर यूज कर लिया जाता है। तो ATP hydrolysis power post translation translocation of some secretory protein, HSP seventy family of molecular chaperones, जैसे आपको पता है एचएसपी सेवेंटी को हम लोग क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर चैपरॉन्स बोलते हैं, जो कि प्रोटीन फोल्डिंग में इन्वॉल्व होते हैं। BiP protein peptide binding domain and ATPase domain. तो इसके पास जो बिप है, मतलब कि जो बाइंडिंग प्रोटीन है, इसके पास दो डोमेन होते हैं। एक डोमेन होता है एटीपेज जो कि एटीपी की हाइड्रोलिसिस करेगा, दूसरा डोमेन क्या होता है कि जो कि पेप्टाइड से बाइंड करता है, जैसे कि यहाँ पे इसने इससे बाइंड किया। तो एक डोमेन इसके पास यहाँ पे सपोज एक डोमेन बाइंडिंग डोमेन है, दूसरा यहाँ पे एटीपी हाइड्रोलिसिस डोमेन है, और इस तरह से ये यहाँ पे ट्रांसलोकेट कर ली जाती है।
In post-translation translocation, a completed secretory protein is targeted to ER membrane by interaction of signal sequences with translocon. ठीक, जो हमने भी आपको बताया वही बात लिखी है। एटीपी की हाइड्रोलिसिस होती है, किसके थ्रू होती है? चैप्रॉन्स के थ्रू होती है। चैप्रॉन, उस चैप्रॉन का नाम क्या है? विप चैप्रॉन का नाम है। और इस तरह से ये कॉम्प्लेक्स बना लेता है, बिप एडीपी का कॉम्प्लेक्स बनता है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं बिप एडीपी का कॉम्प्लेक्स बन गया और ये पुल करने में हेल्प करता है। और दोनों ही केस में, चाहे वो को ट्रांसलेशन हो चाहे वो पोस्ट ट्रांसलेशन ट्रांसलोकेशन हो, सिग्नल पेप्टाइडेज जो ये एंजाइम है इसके थ्रू ईआर सिग्नल को क्लीव कर दिया जाता है, ठीक है, जैसे ही वो ट्रांसलोकेट हो जाती है, जो कि एन टर्मिनस पे पाए जाते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये एन टर्मिनस पे इन सिग्नल सीक्वेंसेस को क्लीव कर दिया गया है।